प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों को class 3 रिमझिम का पांचवा पाठ बहादुर बित्तो, यह एक पंजाबी लोक कथा है, इसका मैं फुल एक्सप्लेनेशन करने जा रही हूँ। और इससे पहले बच्चों मैं class 3 रिमझिम का सारा वीडियो बना चुकी हूँ, फुल एक्सप्लेनेशन, समरी और क्वेश्चन आंसर, उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो पाठ शुरू करते हैं, बहादुर बित्तो। देखिए बच्चों, बहादुर बित्तो पाठ एक पंजाबी लोक कथा है। इसमें लेखक ने एक किसान की पत्नी जिसका नाम बित्तो है, उसके बहादुरी यानी उसके हिम्मती स्वभाव का वर्णन किया है। बित्तो एक बहुत ही बहादुर महिला है। उसके पति जब खेत में काम कर रहे थे तब शेर ने उसको डराया, लेकिन बित्तो जब यह बात सुनी तो बड़ी ही हिम्मत और बहादुरी के साथ शेर से मुकाबला करके अपने पति और बैल की रक्षा की। इसी का वर्णन इस पाठ में किया गया है। तो बच्चों, बहादुरी किसको कहते हैं? बच्चों, जब मान लीजिए आप स्कूल जा रहे हैं, कोई शैतान बच्चा आपका बैग छीनकर भाग रहा है, तो आप हिम्मत से उस लड़का को मारेंगे, भगाएंगे और बैग उसको नहीं लेने देंगे और शांति से स्कूल चले जाएंगे। इसी को बहादुरी कहा जाता है। दूसरे रूप में आप यह समझ सकते हैं, जब हमारा देश गुलाम था, हमारे देश पर जानते होंगे कि अंग्रेज शासन कर रहे थे, तो हमारे देश को किस तरह से आज़ादी दिलाया गया। जैसे कि आप जानते होंगे झांसी की रानी, आप पढ़े होंगे झांसी की रानी के बारे में जानते होंगे कि उसने किस तरह से बहादुरी से अंग्रेज़ों से मुकाबला करके अपने देश को आज़ादी दिलाई, अंग्रेज़ों को किस तरह से अंग्रेज़ों से लड़ाई की, तो इसी को बहादुरी कहा जाता है। तो पाठ शुरू करते हैं। एक किसान था, उसकी बीवी का नाम था बित्तो। एक दिन किसान ने बित्तो से कहा, सुबह जब मैं खेत में हल चला रहा था तो एक शेर ने आकर कहा, किसान किसान अपना बैल मुझे दे दे, वरना मैं तुझे खा जाऊंगा। तो देखिए, एक किसान था, उसकी बीवी का क्या नाम था बच्चों? बित्तो नाम था। तो एक दिन किसान ने बित्तो से कहा, यानी अपनी पत्नी से कहा कि सुबह जब मैं खेत में हल चला रहा था, किसान था वह, तो किसान को तो खेती करना होता है। हल क्या होता है बच्चों? हल होता है जो जमीन में मिट्टी को सॉफ्ट बनाया जाता है। इसके लिए सबसे पहले फसल तैयार करने से पहले हल चलाया जाता है। तो सुबह वो जो किसान था खेत में हल चला रहा था, तो शेर ने आकर कहा कि किसान किसान अपना बैल मुझे दे दे, वरना मैं तुझे खा जाऊंगा। तो बित्तो ने उससे पूछा, तूने क्या जवाब दिया? अब उसकी पत्नी पूछ रही है, देखिए दोनों में बातचीत हो रही है। तो किसान की पत्नी जो है बित्तो किसान से पूछ रही है कि जब तुमको शेर इस तरह से बोला तो तुमने क्या जवाब दिया?
तो किसान ने कहा, मैंने कहा तू यहीं रुक, मैं घर जाकर अपनी गाय ले आता हूँ, अगर तू बैल खा लेगा तो हम लोग भूखों मर जाएंगे। तो किसान अपनी पत्नी को बता रहा है कि देखो मैंने शेर को कहा कि तुम यहीं पर रुको और मैं घर जाकर अपनी गाय लाता हूँ, क्योंकि अगर तुम बैल खा लेगा तो बैल से तो खेत जुताई होता है, फसल तैयार होता है, और बैल जब तुम खा लेगा तो किस तरह से फसल तैयार हो जाए होगा, हम लोग भूखे मर जाएंगे। तो इसीलिए मेरे घर में गाय है, मैं गाय ले आता हूँ। यह सुनकर बित्तो को बहुत गुस्सा आया। उसने किसान को फटकारा, घर की गाय शेर को खिलाते तुझे शर्म नहीं आती? अब यह सुनकर बित्तो को बहुत ही गुस्सा आ गया है और उसने किसान को फटकारा अपने पति को कि घर की गाय शेर को खिलाएगा तो तुमको शर्म नहीं आएगी? गाय अगर गाय चली गई तो घर में ना दूध ना लस्सी, बच्चे रोटी किस चीज़ के साथ खाएंगे? तो अब जो है बित्तो बोल रही है कि अगर गाय चली जाएगी तो घर में ना दूध रहेगा ना लस्सी रहेगा, क्योंकि गाय जो है गाय दूध देती है और उसी दूध से फिर हम लस्सी तैयार करते हैं। तो जब दूध रहेगा ना रस लस्सी रहेगा तो बच्चे रोटी किस चीज़ के साथ खाएंगे, क्योंकि बच्चे जो खाते हैं रोटी और लस्सी के साथ, नहीं दूध और लस्सी के साथ रोटी खाते हैं, तो किस किस तरह खाएंगे। बित्तो को एक तरकीब सूझी, मतलब एक तरीका सूझा। उसने कहा, तुम फौरन खेत में जाकर शेर से कहो कि मेरी बित्तो तुम्हारे खाने के लिए घोड़ा लेकर आ रही है। तो बित्तो को एक उपाय सूझी। तो बित्तो ने कहा कि तुम उसको फौरन मतलब जल्दी खेत में जाओ और शेर से कहो कि मेरी बित्तो जो है, मेरी जो पत्नी है, वह तुम्हारे खाने के लिए क्या लेकर आ रही है, एक घोड़ा लेकर आ रही है। किसान डरता डरता शेर के पास गया। उसने कहा, शेर राजा, हमारी गाय तो बड़ी मड़ियल है, मतलब दुबली पतली है, कमजोर है, उससे तुम्हारा क्या बनेगा, उससे तो तुमको कुछ नहीं मिल पाएगा। मेरी बीवी अभी तुम्हारे लिए एक मोटा ताजा घोड़ा लेकर आ रही है। तो देखिए घोड़ों घोड़ा पर बित्तो जो सवार होकर आगे आगे बित्तो बैठी है, पीछे में किसान बैठा है और जा रहा है खेत पर। बित्तो ने सिर पर एक बड़ा सा पग्गर बांधा और हाथ में दराती लेकर घोड़े पर सवार हो गई। तो बित्तो क्या की, सिर पर एक बड़ा सा पग्गर, पग्गर क्या होता है, जैसे पगड़ी कोई बांधते हैं ना, पंजाब में देखते होंगे पंजाबी लोग जितने हैं वो पग, पगड़ी बांधते हैं। और तो ये जो है बित्तो क्या बांध ली, पग्गर, मतलब पगड़ी के जैसे ही बांध ली और हाथ में दराती एक जैसे घास काटने का एक हथियार होता है उसको ले ली और घोड़े पर सवार हो गई। घोड़ा दौड़ाती वह खेत पहुंची और जोर से चिल्लाई, अरे किसान, तू तो कहता था कि तूने चार शेरों को फांस कर रखा है, यहाँ तो सिर्फ एक ही शेर है, बाकी कहाँ गए?
फिर वह घोड़े से उतरकर शेर की तरफ बढ़ी। तो क्या हुआ, जैसे ही वह पहुंची खेत में तो किसान के ऊपर चिल्लाई कि अरे किसान, मतलब अपने पिता अपने पति के ऊपर कि तू तो कहता था कि तूने चार शेरों को फांस कर मतलब बांध कर फंसा कर रखा है, यहाँ तो सिर्फ एक ही शेर है, बाकी कहाँ गए। फिर वह घोड़े से उतर के उतर कर शेर की तरफ बढ़ी और कहने लगी, अच्छा कोई बात नहीं, नाश्ते में एक ही शेर काफ़ी है। अब काफ़ी ज़ोर से बोली कि अच्छा कोई बात नहीं, एक ही शेर अगर तुम फंसा कर रखे हो तो कोई बात नहीं, मैं जो नाश्ता करूँगी एक शेर शेर ही मैं नाश्ता कर लूँगी, मतलब शेर का मैं नाश्ता करूँगी, शेर को मैं खा जाऊँगी, इतना मेरे लिए नाश्ते के लिए ही काफ़ी है। इतना सुनना था कि शेर डर के मारे कांपने लगा, मतलब काफ़ी डर गया शेर और भाग खड़ा हुआ। यह देखकर बित्तो बोली, देखा इसे कहते हैं हिम्मत, तुम तो इतने डरपोक हो कि घर की गाय शेर के हवाले कर रहे थे। तो यह देखकर बित्तो अपने पति से कहती है कि देखा इसको हिम्मत कहते हैं, मतलब बहादुरी इसी को कहते हैं। मेरे डर से देखो किस तरह से शेर भाग गया है, कांपने लगा, और तुम तो इतने डरपोक हो, मतलब तुम बहुत ही डर डरपोक हो, और घर की गाय को तुम क्या कर रहे थे, शेर के हवाले कर रहे थे, मतलब तुम घर की गाय को शेर को सौंप रहे थे, दे रहे थे। उधर मारे भूख के शेर की आंतें छटपटा रही थी, मतलब उधर जो है शेर की आंतें छटपटा रही थी, मतलब शेर को बहुत अधिक भूख लग रही थी। एक भेड़िया एक भेड़िया ने पूछा, महाराज क्या मामला है, आप आज बहुत उदास दिखाई दे रहे हैं। तो एक भेड़िया जो है शेर से पूछता है कि महाराज आज क्या मामला है, आप तो आज बहुत ही उदास दिखाई दे रहे हैं। शेर ने कहा, कुछ न पूछो, आज मुश्किल से जान बची है। आज एक ऐसी राक्षसी से पाला पड़ा जो रोज सुबह चार शेरों का नाश्ता करती है। अब शेर कह रहा है, किससे कह रहा है, भेड़िए से, कि आज मुझे एक राक्षसी से पाला पड़ गया, मतलब सामना पड़ गया, जो रोज सुबह वह चार शेरों का नाश्ता करती है, ऐसी राक्षसी है। यह सुनकर भेड़िया बहुत हंसा। वह सुबह झाड़ी में छिपकर सारा तमाशा देख रहा था, मतलब सारा कुछ जो शेर और बित्तो के बीच हो रहा था वह सारा तमाशा कौन देख रहा था, भेड़िया देख रहा था। उसने कहा, भोले बादशाह, वह तो बित्तो थी जिसे आपने राक्षसी समझ लिया था। वह राक्षसी नहीं है, वह तो बित्तो है, किसान की पत्नी है। आप इस बार फिर कोशिश करके देखिए, अगर बैल आपके हाथ ना आए तो मेरा नाम भेड़िया नहीं। अब जो है भेड़िया शेर को कह रहा है कि एक बार फिर कोशिश करो और तुम तुम्हारे हाथ जो है बैल आ जाएगा, देखना बैल तो तुम्हारे हाथ आ जाएगा, ऐसा तुम तुम्हें मैं कह रहा हूँ।
बहुत कहने सुनने पर शेर किसान के खेत में जाने के लिए तैयार हो गया। बहुत भेड़िया उसको समझाया बुझाया तो क्या हुआ, शेर जो है किसान के खेत में जाने को तैयार हो गया। पहले तो वह डरा हुआ था, लेकिन अब वह तैयार हो गया। लेकिन उसने भेड़िया से कहा, तुम अपनी पूंछ मेरी पूंछ से बांध लो। और वह भेड़िया, वह थोड़ा डरा हुआ था शेर, इसलिए भेड़िया से कहा कि तुम्हारी जो पूंछ है ना, वह पूंछ मेरी पूंछ से बांध लो। दोनों जने पूंछ बांधकर चल पड़े। उन्हें देखते ही किसान के होश हवास गुम हो गए, मतलब डर जाना। अब उन्हें देखकर किसान जो है वो काफ़ी डर गया। वह डर से थर-थर कांपने लगा। लेकिन बित्तो बिल्कुल नहीं घबराई। लेकिन बित्तो जो है वह बिल्कुल नहीं घबराई, क्योंकि वह साहसी महिला थी। भेड़िया के पास जाकर उसने कहा, क्यों रे भेड़िए, तू तो अभी वादा करके गया था कि तू अपनी पूंछ से चार शेर बांध कर लाएगा, लेकिन तू तो सिर्फ एक ही शेर लाया है, वह भी मड़ियल सा। भला इसे खाकर मेरी भूख मिट सकती है? खैर इस वक्त यही सही। इतना कहकर बित्तो आगे बढ़ी। अब देखिए बित्तो जो है काफ़ी जो है बहादुर महिला थी, वह डरी नहीं और हिम्मत से काम ली। उसने भेड़िए से क्या कही कि तुम तो कहा था, अभी वादा करके गया था कि तू अपने पूंछ से चार शेर को बांध कर लाएगा, लेकिन तुमने तो एक ही शेर को लाया है। देखिए यह झूठ मूठ से मतलब वह बोल रही है, लेकिन शेर को ऐसा लग रहा है कि नहीं यह बात सही है, भेड़िया मेरे से धोखा किया है। तो वह भी बोल रही है कि वह भी तुम मड़ियल सा शेर को तुम ला, लाया है और भला इसे खाकर मेरी भूख मिट सकती है। खैर इस वक्त यही सही। इतना कहकर बित्तो जो है आगे बढ़ जाती है। शेर के होश हवास उड़ गए, मतलब शेर जो है काफ़ी डर गया। उसने समझा कि भेड़िया ने उसके साथ धोखा किया। अब वह जो है समझ गया शेर की भेड़िया मेरे साथ धोखा किया है और मुझे बहला फुसला कर यहाँ लाया है। वह फौरन वहाँ से भागा। भेड़िया बहुत चीखा चिल्लाया, लेकिन शेर ने एक न सुनी, तेजी से भागते चला गया। तो भेड़िया बहुत अपना सफाई देना चाह रहा था कि नहीं मैंने ऐसा नहीं किया, बहुत ही चीखा चिल्लाया, लेकिन शेर उसकी एक भी बात नहीं मानी और तेजी से भाग गया। किसान और बित्तो आराम से रहने लगे। उन्हें मालूम था कि अब शेर उनके खेत की तरफ फिर कभी नहीं आएगा। तो किसान और बित्तो जो है अब आराम से रहने लगे और उन लोगों को मालूम हो गया कि यह शेर जो है अब खेत के तरफ कभी नहीं आएगा, क्योंकि वह डर गया है। तो आप देखें बच्चों, यही था पाठ। इसमें जो है बित्तो की बहादुरी की कहानी है कि बित्तो कितनी बहादुर महिला थी, किस तरह से शेर से मुकाबला की है और हिम्मत से काम ली है। तो ऐसे हिम्मती सबको बन बनना चाहिए। जीवन में कितना भी मुश्किल क्यों ना आ जाए, बहादुरी से कठिनाइयों का सामना करना चाहिए।
तो इसी के साथ बच्चों पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।